हेलो दोस्तों, Mkn Academy के Youtube Channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे UPMRC की आंसर की के बारे में। और दोस्तों ये जो आंसर की है वो है मेंटेनर CIVIL यानी कि फिटर ट्रेड की। तो दोस्तों जो यूपी मेट्रो में जो एग्जाम हुआ था मेंटेनर CIVIL का, और दोस्तों इसमें जो है फिटर के जो भी कैंडिडेट्स हैं उन्होंने मेंटेनर CIVIL में एग्जाम दिया था। तो दोस्तों आज इसकी जो आंसर की है वो पूरी मैं आपको आज बताने वाला हूँ। और दोस्तों इस आंसर की के जरिए मैं आज आपको बताऊंगा कि जो यूपी मेट्रो है उसने जो है फिटर में किस तरह के जो क्वेश्चन है वो दिए हैं और उनके जो कौन-कौन से आंसर है वो राइट माने हैं। अगर दोस्तों उनमें अगर कोई क्वेश्चन गलत है यानी कि उन उसका जो आंसर है वो गलत दिया हुआ है तो दोस्तों आप उस पर जो है ऑब्जेक्शन है वो डाल सकते हो। यानी कि कल से जो है 21 तारीख से जो है इसका जो ऑब्जेक्शन लिंक है वो यूपी मेट्रो ने जो है ओपन कर रखा है। तो दोस्तों अगर कोई क्वेश्चन या आंसर आपको गलत लगता है तो आप उस पर जो है ऑब्जेक्शन डाल सकते हो। इसके अलावा दोस्तों इस आंसर की के जरिए मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो यूपी मेट्रो है उसका जो एग्जाम लेवल है वो क्या है, किस तरह के वो जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में देती है। और दोस्तों इसके अलावा मैंने पहले भी जो है यूपी मेट्रो के old paper का जो है वीडियो अपलोड कर रखा है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। तो दोस्तों मैंने पहले भी उन वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश की है कि जो यूपी मेट्रो है उसका जो एग्जाम का लेवल है वो क्या होता है और किस तरह की वो जो क्वेश्चन है वो देती है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं यूपी मेट्रो की मेंटेनर CIVIL की आंसर की की यानी कि फिटर की आंसर की। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले टेक्निकल का पार्ट आएगा और दोस्तों इसमें लगभग जो है 75 जो क्वेश्चन है वो आने वाले हैं। तो दोस्तों इसका जो पहला क्वेश्चन है वो है which of the following is not a type of grease gun used for lubricating machines. तो दोस्तों इसका जो आंसर आएगा वो आएगा बी यानी कि फ्लश टाइप प्रेशर गन। और ये जो आंसर है दोस्तों वो यूपी मेट्रो की तरफ से जो है एकदम राइट माना गया है। फिर अगला क्वेश्चन है इसमें दोस्तों जो दूसरा क्वेश्चन है, तो दोस्तों जो दूसरा क्वेश्चन है उसमें दिया हुआ है an instrument used to transformer measurement from steel rule to the object और वाइस वर्सा is known as. तो दोस्तों राइट आंसर आएगा इसका कैलिपर। और दोस्तों ये जो है यूपी मेट्रो की तरफ से एकदम राइट आंसर माना गया है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें जो तीसरा क्वेश्चन है, तो दोस्तों जो तीसरा क्वेश्चन है उसमें दिया हुआ है which of the following is not a type of belt drive. तो दोस्तों इसका जो आंसर आएगा वो होगा हाफ बेल्ट ड्राइव। ये जो है इसका राइट आंसर होएगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें जो चौथा क्वेश्चन है, और दोस्तों चौथा क्वेश्चन है उसमें है when steel is heated above its critical temperature is formed. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर आएगा वो होएगा ऑस्टेनाइट। ये जो है राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें जो पांचवा क्वेश्चन है, और दोस्तों जो पांचवा क्वेश्चन है उसमें है दोस्तों which of the following is true about grey cast iron. तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो आएगा बी, यानी कि carbon is present in the form of free graphite flakes, ये जो है इसका दोस्तों राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें छठा क्वेश्चन है, और दोस्तों छठे क्वेश्चन में है the purpose of hardening is to in steel. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर आएगा वो होगा बी, यानी कि इंक्रीज वियर रेजिस्टेंस, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। और दोस्तों अगर ये वीडियो है अगर आपको अच्छा लग रहा है तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। साथ में दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें सातवां क्वेश्चन है, और दोस्तों सातवां क्वेश्चन है उसमें है what is the colour of steel press tools subjected to a temperature of 280 degree centigrade during tempering. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा ए, यानी कि डार्क पर्पल। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें आठवां क्वेश्चन है, और दोस्तों जो आठवां क्वेश्चन है उसमें है दोस्तों the part of the drill which is gripped in the holding device is known as. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा सेंक। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों नवा क्वेश्चन है, और दोस्तों जो नवा क्वेश्चन है उसमें है which of the following is not used as a heating medium for soldering irons. तो दोस्तों आंसर है हॉट वाटर, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें दसवां क्वेश्चन है, तो दोस्तों जो दसवां क्वेश्चन है उसमें है pitch of the screw gauge is equal to. तो दोस्तों राइट आंसर होगा डी, यानी कि distance moved by a screw divide by number of full rotations, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें ग्यारहवां क्वेश्चन है, और दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन है उसमें दोस्तों फ्रॉस्टिंग इज, ये क्वेश्चन है दोस्तों। अब आंसर है इसका a discolouration made by scraping, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें बारहवां क्वेश्चन है, और दोस्तों जो बारहवां क्वेश्चन है उसमें है what is the use of pipe die, यानी कि दोस्तों जो पाइप डाई है उसका जो यूज है वो किस लिए लिया जाता है। तो आंसर है to cut external thread on a pipe, इसके लिए जो है इसका उपयोग किया जाता है, और ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें तेरहवां क्वेश्चन है, और दोस्तों तेरहवां जो क्वेश्चन है उसमें है the length of the feeler gauge blade is M M according to B I S standards. तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, आंसर आएगा हंड्रेड। तो दोस्तों यानी क्या हो जाएगा इसका हंड्रेड एम एम। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें चौदहवां क्वेश्चन है, तो दोस्तों चौदहवां जो क्वेश्चन है उसमें दोस्तों lubricant starvation occurs due to the of a lubricant. तो दोस्तों आंसर आएगा अंडर सप्लाई, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो पंद्रहवां क्वेश्चन है, और दोस्तों पंद्रहवां क्वेश्चन है उसमें दोस्तों the ability of a material to absorb a large amount of energy before fracture is known as. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा टफनेस, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों सोलहवां क्वेश्चन है, और दोस्तों जो सोलहवां क्वेश्चन है इसमें दोस्तों लैपिंग इज ए, तो ये जो लेपिंग है वो क्या होती है? तो दोस्तों आंसर है फिनिशिंग ऑपरेशन होता है। ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो सत्रहवां क्वेश्चन है और इसमें दोस्तों the given figure represents the micro structures of. तो दोस्तों ये जो फिगर है यानी कि ये जो डायग्राम है वो किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? तो आंसर है दोस्तों इसका रफ आयरन्स। ये जो है इसे क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों अठारहवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो अठारहवां क्वेश्चन है यानी कि जो अठारहवां क्वेश्चन है उसमें दिया हुआ है the pump in the force feed lubrication system is driven by. तो दोस्तों आंसर आएगा ए केम सॉफ्ट। ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उन्नीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो उन्नीसवां क्वेश्चन है उसमें है which of the following is true about lapping abrasive. तो दोस्तों आंसर है lap is charged with abrasive grains. ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों बीसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों बीसवां जो क्वेश्चन है उसमें देख सकते हो which of the following is used to hold a round metal rod और pipe for performing drilling operation. तो दोस्तों आंसर है इसका वी ब्लॉक विथ क्लैंप। ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इक्कीसवां। तो दोस्तों इक्कीसवां जो क्वेश्चन है उसमें है which of the following precautions should be followed while working on a lathe. तो दोस्तों आंसर इसका बी यानी कि switch off the machine before making any adjustment और क्लीनिंग द लेथ। ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें बाईसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो बाईसवां क्वेश्चन है उसमें देख सकते हो इसमें which of the following is correct about oxy acetylene gas cutting. तो दोस्तों इसका जो आंसर वो होगा सी यानी कि gas cutting torch consist of one more hole which carries the pure oxygen for cutting action. ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों तेईसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो तेईसवां क्वेश्चन है उसमें आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें पूछा गया है दोस्तों which of the following is not a pipe fitting. तो दोस्तों आंसर है टेप, यानी कि दोस्तों जो टेप जो होता है वो पाइप फिटिंग में जो है काम में लिया नहीं जाता, बल्कि जो एल्बो है, रिड्यूसर है और जो टी होता है उसका जो प्रयोग है वो पाइप फिटिंग में किया जाता है, लेकिन टेप का प्रयोग नहीं करते। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौबीसवां जो क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो चौबीसवां क्वेश्चन है उसमें है which of the following is not true for a good bearing material. तो दोस्तों इसका जो आंसर वो होगा ए, यानी कि it should have low resistance to corrosion. ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों पच्चीसवां जो क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो पच्चीसवां क्वेश्चन है उसमें है डायल वर्नियर कैलिपर इज। तो दोस्तों आंसर है डी, यानी कि a modern instrument that incorporated all features of the vernier caliper. ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों छब्बीसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो छब्बीसवां क्वेश्चन है उसमें आप यहाँ पे देख सकते हो which of the following is a drip feed type lubricator. तो दोस्तों आंसर है इसका बी, यानी कि सिफोन विक सिस्टम। ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों सत्ताईसवां क्वेश्चन है और दोस्तों सत्ताईसवां क्वेश्चन है इसमें है compound rest is used for. तो दोस्तों आंसर है supporting the tool post and cutting the tool in different position. ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें अट्ठाईसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों अट्ठाईसवां जो क्वेश्चन है उसमें है which of the following is an Inorganic flux used for soldering cadmium. तो दोस्तों आंसर इसका सी यानी कि किल्ड स्प्रिट सी, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें अट्ठाईसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो अट्ठाईसवां क्वेश्चन है उसमें आप यहाँ पे देख सकते हो, इसमें है which of the following is an inorganic flux used for soldering cadmium. तो दोस्तों आंसर है सी यानी कि किल्ड स्प्रिट्स, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें उनतीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों उनतीसवें जो क्वेश्चन है उसमें है which of the following is not a part of cross pin यानी कि पिन हैमर। तो दोस्तों आंसर है ईयर, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें तीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों तीसवां क्वेश्चन है उसमें दोस्तों adequate ventilation must be provided during welding using roof exhaust fans और वॉल एक्सहॉस्ट फैंस और similar air movers must be used if the space per welder is less than. तो दोस्तों आंसर है टेन थाउजेंड सी यू फिट। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें इकतीसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों इकतीसवें क्वेश्चन में जो है एक जो है इसमें सिंबल आ चुका है और दोस्तों सिंबल के जो क्वेश्चन है वो हमेशा आईटीआई लेवल के एग्जाम्स में आते हैं, चाहे वो मेट्रो के एग्जाम हो, चाहे वो रेलवे के एग्जाम हो, चाहे वो पावर कंपनियों के एग्जाम हो, सभी में जो है सिंबल के जो एग्जाम में आते हैं। तो दोस्तों सिंबल का एक वीडियो मेरा बनाया हुआ है पहले, तो दोस्तों आप Mkn Academy के चैनल से वो सिंबल का जो वीडियो है वो अच्छी तरह से देख लें। तो दोस्तों उस सिंबल के वीडियो में आपको इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित जो है सिंबल बताए गए हैं और इसके अलावा दोस्तों जो फिटर से संबंधित जो सिंबल है उसके लिए जो अगला है एक वीडियो जो है इस पर अपलोड किया जाएगा। तो दोस्तों जो इकतीसवां क्वेश्चन है उसमें है द गिवन सिंबल इंडिकेट्स। तो दोस्तों ये जो सिंबल है वो किसे दर्शाता है? तो दोस्तों आंसर है थ्री बटे टू पोपेट वाल्व, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें बत्तीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो बत्तीसवां क्वेश्चन है उसमें आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें है which of the following is not a cause for flanking type failure in bearings. तो दोस्तों आंसर है ए यानी कि excessive slippage of the rolling elements, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें तैंतीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों तैंतीसवां क्वेश्चन है इसमें दोस्तों which of the following is not an accessory mounted on head stock spindle. तो दोस्तों आंसर है एप्रोन, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौंतीसवां। तो दोस्तों जो चौंतीसवां क्वेश्चन है इसमें दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें है which of the following is the most appropriate range of lip clearance angle provided on the drill. तो दोस्तों आंसर है ड्रिलिंग के लिए जो एंगल है वो कितना होगा, एट डिग्री से ट्वेल्व डिग्री तक, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो पैंतीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो पैंतीसवां क्वेश्चन है उसमें है what is the allowable maximum pressure in gauge for acetylene gas cylinders in accordance with OSHA standards. तो दोस्तों आंसर है फिफ्टीन पी एस आई, ये जो है इसका राइट आंसर होगा।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों छत्तीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों छत्तीसवां क्वेश्चन है उसमें B B S P is known as, इसका जो पूरा नाम है वो क्या होगा, वो होगा ब्रिटिश स्टैंडर्ड पाइप, ये जो है इसका फुल फॉर्म होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों सैंतीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों सैंतीसवां क्वेश्चन है उसमें दोस्तों the pipe schedule is a standard that measures the, तो दोस्तों आंसर है पाइप्स वॉल थिकनेस, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें अड़तीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों अड़तीसवें क्वेश्चन में है a tool that is used to remove the drill from the spindle hole is known as, तो दोस्तों आंसर है ड्रिफ्ट, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें उनचालीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों उनचालीसवें क्वेश्चन में the size of a manufactured component obtained by measurement indicates the, तो दोस्तों आंसर है एक्चुअल साइज। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें चालीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों चालीसवें क्वेश्चन है उसमें है which of the following is the correct relation for selecting tap drill size, D यानी कि diameter of the drilled hole, T यानी कि outside diameter of tap, D यानी कि डेप्थ ऑफ थ्रेड। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा डी बराबर टी माइनस टू डी, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें इकतालीसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों इकतालीसवां जो क्वेश्चन है उसमें है in a pipe holding device, तो दोस्तों आंसर है डी यानी कि the pipe is gripped between movable jaws, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें बयालीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों बयालीसवें जो क्वेश्चन है उसमें है which of the following is not a type of drill, तो दोस्तों आंसर है पेरीफेरी ड्रिल, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें तैंतालीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों तैंतालीसवें क्वेश्चन में है होनिंग इज ए, तो दोस्तों आंसर है फिनिशिंग ऑपरेशंस, ये जो है राइट आंसर इसका होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें चवालीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों चवालीसवां क्वेश्चन है उसमें है the ability of a material to be drawn into wires without fracture is termed as, तो दोस्तों आंसर है डक्टिलिटी, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। और अगर दोस्तों ये जो वीडियो है आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि दोस्तों Mkn Academy के चैनल पे समय समय पे टेक्निकल से संबंधित वीडियो अपलोड किए जाते हैं और अधिकांश मेट्रो एग्जाम्स के जो वीडियो है इस पर अपलोड किए जाते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें पैंतालीसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो पैंतालीसवां क्वेश्चन है उसमें आप देख सकते हो what is the minimum required protective shade number for gas tungsten arc welding in the current range of 150 to 500 amperes in accordance with AWS F two point two. तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा सी यानी कि 10। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों छियालीसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों छियालीसवां जो क्वेश्चन है उसमें which of the following is not a part of vernier caliper, तो दोस्तों आंसर है थिम्बल, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों सैंतालीसवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों सैंतालीसवां क्वेश्चन है उसमें fittings are used in the pipe system, तो दोस्तों आंसर है टू कनेक्ट द पाइप्स, ये जो है इसका राइट आंसर होगा।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें अड़तालीसवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो अड़तालीसवां क्वेश्चन है उसमें है which of the following is not considered as a lathe specification. तो दोस्तों आंसर है डी यानी कि वेट ऑफ द मशीन, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें उनपचास यानी कि 49। तो दोस्तों इसमें है which of the following is a part of a vernier bevel protector. तो दोस्तों आंसर है बी यानी कि ब्लेड। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पचासवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो पचासवां क्वेश्चन है उसमें है what is the specific gravity of tungsten, यानी कि दोस्तों टंगस्टन की जो ग्रेविटी है वो कितनी होती है। तो दोस्तों आंसर है सी यानी कि उन्नीस पॉइंट पच्चीस जो है टंगस्टन की जो ग्रेविटी होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें इक्यावनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों इक्यावनवा जो क्वेश्चन है उसमें which of the following is not a plumbing tool. तो दोस्तों आंसर है एल्बो, यानी कि जो एल्बो जो होता है वो प्लम्बिंग टूल नहीं है बल्कि पाइप वाइस, पाइप रेंच और पाइप डाई जो है प्लम्बिंग टूल होता है। लेकिन ये जो होता है वो क्या है, वो प्लम्बिंग टूल नहीं होता और ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें बावनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो बावनवा क्वेश्चन है उसमें है ए रिस्ट्रिक्शन चेक वाल्व। तो दोस्तों आंसर है बी यानी कि allows full flow in one direction and a reduced flow in the other direction, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें तिरपनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों तिरपनवा क्वेश्चन है उसमें है दोस्तों इसमें दिया गया है which of the following is a use of a tapered roller bearing. तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा बी यानी कि it is used when the axial thrust is more than the radial load, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें चौपनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो चौपनवा क्वेश्चन है उसमें है what is the use of providing tolerance to the component size. तो दोस्तों आंसर है सी यानी कि to manufacture the part with permissible size error, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो पचपनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो पचपनवा क्वेश्चन है उसमें power is transmitted by a. तो दोस्तों आंसर है बेल्ट ड्राइव, यानी कि दोस्तों जो पावर होती है वो बे, बेल्ट ड्राइव के द्वारा ही जो है ट्रांसमिट की जाती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें छप्पनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो छप्पनवा क्वेश्चन है उसमें आप आसानी से देख सकते हो, इसमें दिया हुआ है which of the following is the most appropriate percentage range of carbon content in cast iron used for commercial purpose. तो दोस्तों आंसर है दो से चार प्रतिशत तक। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें सत्तावनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों सत्तावनवा क्वेश्चन है उसमें दोस्तों दिया हुआ है which of the following is not a type of belt, यानी कि इसमें से कौन सा एक ऐसा प्रकार है जो बेल्ट का जो है प्रकार नहीं है, तो वो है एक्स बेल्ट। ये जो है बेल्ट का प्रकार नहीं है बल्कि फ्लैट बेल्ट, वी बेल्ट और सर्कुलर बेल्ट क्या होते हैं, बेल्ट के प्रकार है, लेकिन ये नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें अट्ठावनवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो अट्ठावनवा क्वेश्चन है उसमें है हॉर्न इज, तो दोस्तों आंसर है बी यानी कि ए बॉन्डेड एब्रेसिव स्टिक, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें 59 यानी कि उनसठवां जो क्वेश्चन है उसमें है which of the following is not a type of pulley used in a belt drive. तो दोस्तों आंसर है रेक्टेंगुलर पुली।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें सिक्सटी यानी कि जो साठवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में which of the following is not a rolling element in bearings, तो दोस्तों आंसर है रेक्टेंगुलर रोलर्स। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इकसठवां, और दोस्तों जो इकसठवां जो क्वेश्चन है और दोस्तों इस क्वेश्चन में आप जो है आसानी से देख सकते हो which of the following is a tool holding device for drilling operation, तो दोस्तों आंसर है ड्रिल चक, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों बासठवां जो क्वेश्चन है और बासठवें क्वेश्चन में दिया हुआ है which of the following is not a corrosive flux used in soldering, तो दोस्तों आंसर है सी यानी कि रेजिन। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें तिरसठवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों तिरसठवें क्वेश्चन में है a pipe bending machine is used to, तो दोस्तों आंसर है सी यानी कि बेंड द पाइप. फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें चौसठवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों चौसठवां जो क्वेश्चन है उसमें what is the function of a reducer, तो दोस्तों आंसर है to connect two pipes with different diameter. फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पैंसठवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो पैंसठवां क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में है दोस्तों what should be done if odd noise और vibrations are developed during the operations of a lathe, तो दोस्तों इसका आंसर है stop the machine immediately and it should not be operated till the fault is cleared, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। और दोस्तों ये जो आंसर है वो यूपी मेट्रो यानी कि UPMRC की तरफ से राइट माने गए हैं। हालांकि दोस्तों अगर आपको इनमें से कोई आंसर अगर गलत लगता है तो आप उस पर जो है ऑब्जेक्शन डाल सकते हो, क्योंकि अभी UPMRC ने जो है ऑब्जेक्शन लिंक जो है ओपन कर रखा है। क्योंकि दोस्तों ऑब्जेक्शन के बाद में जो है इसकी जो रिवाइज्ड आंसर की है वो रिजल्ट के साथ में जारी की जाएगी। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पैंसठवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो पैंसठवां क्वेश्चन है उसमें है A H S S drill is used for making a hole in a plate, for which of the following materials can the drill be operated at the highest cutting speed, तो दोस्तों आंसर है एल्यूमिनियम। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें सड़सठवां क्वेश्चन है और दोस्तों सड़सठवें क्वेश्चन में है which of the following is not a type of nut, तो दोस्तों आंसर है फेंडर नट। यानी कि दोस्तों जो फेंडर नट है वो एक नट का प्रकार नहीं है, बल्कि जो हेक्सागोनल नट, कैप नट और स्क्वायर नट होता है वो रियल नट होते हैं, बल्कि जो फेंडर नट होता है वो एक नट का प्रकार नहीं है। तो यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर होगा बी। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें अड़सठवां क्वेश्चन है और दोस्तों अड़सठवें क्वेश्चन में है which of the following is not a type of drilling machine, तो दोस्तों इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से कौन सा एक ड्रिलिंग मशीन का प्रकार नहीं है, तो दोस्तों आंसर है बी यानी कि पुश टाइप ड्रिलिंग मशीन। यह एक ड्रिलिंग मशीन नहीं होती है, बल्कि hand drilling machine, multiple spindle drilling machine और गैंग ड्रिलिंग मशीन, ये जो है तीनों क्या होती है ड्रिलिंग मशीन के प्रकार होती है। लेकिन जो बी वाली है पुश टाइप ड्रिलिंग मशीन वो है एक जो है ड्रिलिंग मशीन नहीं होती है, तो इसका आंसर होगा बी।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें 69 यानी कि उनसत्तरवां जो क्वेश्चन है उसे देख लेते हैं। Which of the following is not the commonly used pipe material. तो दोस्तों आंसर है सी यानी कि हाई स्पीड स्टील। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें सत्तरवां जो क्वेश्चन है यानी कि सेवेंटी, इस क्वेश्चन में दोस्तों oxy acetylene cutting consists of, तो दोस्तों आंसर है डी यानी कि one black cylinder of oxygen and one maroon cylinder of acetylene, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो इकहत्तरवां क्वेश्चन है, तो दोस्तों जो इकहत्तरवां क्वेश्चन है उसमें दोस्तों आपको जो है एक डायग्राम के बारे में पूछा है, what do point one and three respectively represent in the given figure. तो दोस्तों इस फिगर से के बारे में जो है आपसे पूछा है, तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा ए यानी कि approach angle and top rake angle. यानी कि दोस्तों इसमें जो ये थ्री नंबर और जो इसमें जो है वन नंबर है इसके बारे में पूछा है कि ये कौन सा एंगल है, तो दोस्तों ये है अप्रोच एंगल और टॉप रेक एंगल। फिर अगला क्वेश्चन है इसमें दोस्तों जो बहत्तरवां क्वेश्चन है, और दोस्तों जो बहत्तरवां क्वेश्चन है इसमें दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो a digital vernier caliper has, तो दोस्तों आंसर है वन डिजिटल काउंटर, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें तिहत्तरवां क्वेश्चन है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन में a pipe vice is used, तो दोस्तों आंसर है ए यानी कि to hold the pipe in position during different operations on the pipe, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें चौहत्तरवां क्वेश्चन है, दोस्तों जो चौहत्तरवां क्वेश्चन है उसमें है a hole of one centimetre diameter is to be drilled on a mild steel plate, what will be the spindle speed in RPM when the cutting speed is 22 metre per minute. तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा डी यानी कि 700। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें 75, और दोस्तों इस क्वेश्चन में कर्व इज, तो दोस्तों आंसर है a uniform slot cut by high pressure jet of oxygen, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अब जो है दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो है quantitative aptitude and logical ability का जो पार्ट है वो शुरू हो चुका है, यानी कि दोस्तों उसमें जो ट्रेड थ्योरी की जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि 75 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब जो है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो क्वेश्चन है वो आएंगे। तो दोस्तों इसका जो पहला क्वेश्चन है वो है by selling a car for one lakh ninety five thousand Ram makes a profit of thirty percent if he sold the car for two lakh ten thousand then what will be the profit in rupees. तो दोस्तों आंसर है इसका साठ हज़ार यानी कि सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो सेकंड वाला जो क्वेश्चन है दोस्तों इस क्वेश्चन में है study the given pattern carefully and select the number that can replace the question mark. तो दोस्तों इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, वो आएगा दोस्तों फोर्टीन यानी कि चौदह। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें तीसरा क्वेश्चन है, तो दोस्तों जो तीसरा क्वेश्चन है उसमें select the number from among the given option that can replace the question mark in the following series. तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा क्वेश्चन मार्क में, वो आएगा ट्वेंटी एट यानी कि अट्ठाईस।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें चौथा क्वेश्चन है और दोस्तों जो चौथा क्वेश्चन है उसमें दोस्तों Surya borrowed a sum of money and returned it in two equal half yearly installments of rupees five thousand five hundred forty seven each. If the rate of interest was 50% PA compounded half yearly, then the total interest in rupees paid by him was. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा डी, यानी कि एक हज़ार एक सौ चौंतीस रुपये। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो पांचवा क्वेश्चन है और दोस्तों पांचवें क्वेश्चन में है the time in year for a sum that's becomes 1.4641 times of itself at 10% rate of interest compounded annually is. तो दोस्तों आंसर है 4। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें छठा क्वेश्चन है। तो दोस्तों छठा क्वेश्चन है उसमें है a sum of 12,000 amounts to 20,736 in 3 years at a certain rate percent per annum interest compounded annually, what will be the amount in rupees of the same sum in 2 years at the same rate compounded annually. तो दोस्तों आंसर है सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें सातवां क्वेश्चन है। तो दोस्तों सातवें क्वेश्चन में है Anuj says Pankaj sister's father's wife is my wife only daughter, how is Pankaj related to Anuj daughter. तो दोस्तों आंसर है सन। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो आठवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो आठवां क्वेश्चन है उसमें दोस्तों two successive discounts each of 19% on the marked price of an article are equal to a single discount of 343.90 the marked price in rupees of the article in. तो आंसर होगा दोस्तों इसका डी, यानी कि 1000, यानी कि हज़ार रुपये। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें नवा क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में select the number from among the given options that can replace the question mark in the following series. तो दोस्तों इसमें पूछा गया है यहाँ पे क्या आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह, तो वो आएगा दोस्तों यहाँ पे तीन हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें दसवां क्वेश्चन है और दोस्तों इस क्वेश्चन में है select the options that is related to the third number in the same way as the second number is related to the first number. तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, तो दोस्तों आंसर आएगा इसमें 49 यानी कि उनपचास, क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन है वो किसका है, अनुपात का। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें, और दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो जनरल इंग्लिश है उसका जो पार्ट है वो शुरू हो चुका है, यानी कि अब जो क्वेश्चन आएंगे वो जनरल इंग्लिश के आएंगे। तो दोस्तों इसका जो पहला क्वेश्चन है वो है select the most appropriate antonym of the given word. तो दोस्तों क्वेश्चन है कंसाइडर, तो दोस्तों कंसाइडर का क्या होगा, इग्नोर, ये जो है इसका एंटोनियम होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें दूसरा क्वेश्चन है और दोस्तों इस क्वेश्चन में select the most appropriate options to fill in the blanks, यानी कि इसे भरना है। A large crowd prevented her entering the temple, तो दोस्तों आएगा फ्रॉम।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें तीसरा क्वेश्चन है। तो दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है select the most appropriate options to fill in the blanks. तो दोस्तों इसे भरना है। क्वेश्चन है antibiotics have series side effects. तो दोस्तों आंसर है सम, यानी कि कुछ। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें चौथा जो क्वेश्चन है उसमें दोस्तों select the most appropriate options to fill in the blanks. दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, there were tall buildings on side of the busy road. तो दोस्तों आंसर आएगा इसका आइदर। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें जो पांचवा क्वेश्चन है, और दोस्तों पांचवा जो क्वेश्चन है उसमें है the following sentence has been split into four segment, identify the segment that contains a grammatical error. तो दोस्तों यहाँ पे एक सेंटेंस दिया हुआ है और इस सेंटेंस में से कुछ यानी कि एक सेगमेंट जो है वो गलत है, इसमें चार सेगमेंट किए हुए हैं उसके, तो कौन सा इसमें से सेगमेंट गलत है वो है दोस्तों डी, यानी कि अंजलि हैड बिगेन, यानी कि ये जो है इसका गलत है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें, और दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो जनरल अवेयरनेस यानी कि जो जीके का जो पार्ट है वो शुरू हो चुका है। तो दोस्तों इसमें जो है पहला क्वेश्चन है वो है who won the gold medal in the 1500 metre women's final at the 2019 Asian athletic championship held at Doha. तो दोस्तों आंसर है पीयू चित्रा, यानी कि दोस्तों जो पीयू चित्रा है उसने 2019 में जो एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप थी उसमें 1500 मीटर की जो दौड़ हुई थी वुमेन्स फाइनल की, उसमें गोल्ड मेडल उन्होंने जीता था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें सेकंड यानी कि दूसरा क्वेश्चन है who among the following commanded the French army of Italy in 1796। तो दोस्तों आंसर है नेपोलियन बोनापार्टे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें तीसरा क्वेश्चन है, और दोस्तों इस क्वेश्चन में है in which year was the first Indian national basketball tournament for the men held. तो दोस्तों आंसर है 1934, यानी कि दोस्तों इंडिया का जो पहला नेशनल बास्केटबॉल टूर्नामेंट हुआ था वो हुआ था 1934 को। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें जो चौथा क्वेश्चन है, और दोस्तों जो चौथा क्वेश्चन है उसमें है what is the name of the largest virtual gathering event to create dialogues and accelerate innovations in agriculture held in December 2020। तो दोस्तों आंसर है सी, यानी कि एग्री इंडिया हैकाथॉन 2020, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पांचवा क्वेश्चन है, और दोस्तों जो पांचवा क्वेश्चन है उसमें है which of the following Congress leaders became the founder chairperson of the Central Social Welfare Board in 1953। तो दोस्तों आंसर है बी, यानी कि दुर्गाबाई देशमुख, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें छठा क्वेश्चन है, तो दोस्तों छठे क्वेश्चन में है in which of the following cities is the Kumbh Mela not organised. तो दोस्तों आंसर है गया। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उसमें सातवां क्वेश्चन है, और दोस्तों इस सातवें क्वेश्चन में है in which year did the Mughal emperor Shah Alam second granted the Diwani rights of the province of Bengal to the East India Company. तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा सी, यानी कि 1765, यानी कि 1765 में।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें आठवां जो क्वेश्चन है और दोस्तों इस क्वेश्चन में है which of the following is the national programme for civil services यानी कि capacity building N P C S C B. तो दोस्तों आंसर है डी यानी कि मिशन कर्मा योगी, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें नवा क्वेश्चन है और दोस्तों जो नवा क्वेश्चन है उसमें है from which date did the constitution of India came into effects. तो दोस्तों आंसर है बी यानी कि 26 जनवरी 1950, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। यानी कि दोस्तों 26 जनवरी 1950 को जो है हमारे भारत का जो संविधान है वो लागू किया गया था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इसमें दसवां क्वेश्चन है और दोस्तों जो दसवां क्वेश्चन है उसमें which of the following island is located in the Indian Ocean off the eastern coast of Africa. तो दोस्तों आंसर है ए यानी कि मेडागास्कर। तो दोस्तों ये जो आंसर की थी वो यूपी मेट्रो की फिटर मेंटेनर की आंसर की थी, यानी कि मेंटेनर CIVIL की आंसर की कह सकते हैं। तो दोस्तों ये जो आंसर किया है वो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश की है। और दोस्तों इसमें अगर कोई क्वेश्चन या आंसर आपको गलत लगता है तो आप जो है उस पर ऑब्जेक्शन डाल सकते हो, क्योंकि अभी जो यूपी मेट्रो है उसने ऑब्जेक्शन लिंक जो है ओपन कर रखा है। और दोस्तों ऑब्जेक्शन वही डाल सकता है जिसने एग्जाम दिया है। और अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।